नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप LiveCities देख रहे हैं। एक बार फिर से मौसम विभाग ने कड़ी चेतावनी दी है। देश पर एक बड़े प्राकृतिक आपदा आने की चेतावनी पहले से दे दी है मौसम विभाग ने। आपको पता होगा बिहार में पिछले महीने किस तरीके से भयानक बारिश हुई थी। अनिश्चितकालीन वर्षा ने Patna में रह रहे लोगों का जीना हराम कर दिया था। जल जमाव की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। Patna का डाकबंगला चौराहा हो या कोई भी रिहायशी इलाका हो, जलमग्न हो चुका था। और एक बार फिर से देश में कड़ी जो प्राकृतिक आपदा है वो आने वाली है। बड़े प्राकृतिक आपदा को लेकर मौसम विभाग ने चेतावनी भी दे दी है। भारत के तीन तरफ समुद्री किनारे हैं। इन्हीं समुद्रों में इस समय उठ रहे दो भयानक चक्रवाती तूफान, अरब सागर में चक्रवाती तूफान महा और बंगाल की खाड़ी में बुलबुल तेजी से भयावह रूप लेते नजर आ रहे हैं। इन दोनों तूफानों ने देश को दो तरफ से घेर लिया है। अगर ये ज़्यादा भयावह रूप लेते हैं तो इनकी वजह से महाराष्ट्र, गुजरात, पश्चिम बंगाल और ओडिशा पर सीधा असर पड़ेगा, जबकि इन राज्यों से सटे हुए राज्यों में भी असर देखने को मिलेगा। आपको पता होगा पश्चिम बंगाल से सटा हुआ राज्य हमारा बिहार भी है, तो कहीं ना कहीं बिहार में भी अगले 24 घंटे के अंदर मौसम खराब होने की संभावनाएं हैं। मौसम विभाग चक्रवाती तूफान महा को अत्यधिक गंभीर तूफान की श्रेणी में रख रहा है। यह तूफान लगातार 21 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बढ़ रहा है। अभी यह गुजरात के पोरबंदर से 480 किलोमीटर दूर है। वहीं गुजरात के वेरावल और दीव से 570 किलोमीटर दूर है। अगले 24 घंटे में यह तूफान गुजरात के तटीय इलाकों और दीव तक पहुंच जाएगा। अगर हम बात करें बंगाल की खाड़ी में नया चक्रवाती तूफान बुलबुल बन रहा है उसकी, तब इस साल का सातवां चक्रवाती तूफान यह होगा। यह तूफान अभी और तेज हो 10 नवंबर तक अत्यधिक गंभीर चक्रवाती तूफान बन जाएगा। अभी यह पश्चिम बंगाल के सागर द्वीप से 930 किलोमीटर, उड़ीसा के पारादीप से 820 किलोमीटर और अंडमान के माया बंदर से 730 किलोमीटर दूर स्थित है। अगले 12 घंटों में यह और दबाव के क्षेत्र में बदल जाएगा। इसके बाद अगले 24 घंटे में यह तूफान का रूप ले लेगा। इसकी वजह से पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, अंडमान निकोबार और उत्तर पूर्व के राज्य में तेज बारिश हो सकती है। उत्तर पूर्व के राज्यों के लिए जो यह Alert जारी किया गया है, कहीं ना कहीं एक बार फिर से हमें सावधानी बरतनी होगी। जिस तरीके से मौसम विभाग ने Alert जारी किया है, पहले की भी तस्वीरें आपने देखी है किस तरीके से जब Patna में जल जमाव की स्थिति हुई थी, लगातार भारी वर्षा हो रही थी, इसको लेकर पहले से ही Alert जारी कर दिया गया है। एक बार फिर से मौसम विभाग का Alert जारी हुआ है और लोगों से ये अपील कर रहा है LiveCities की आ, मौसम को देखकर ही अपने घर से बाहर निकले। हालांकि जो लोग इस वक्त पश्चिम बंगाल में हैं, उड़ीसा में हैं या फिर जिनके रिश्तेदार गुजरात में रह रहे हैं, उन सभी से कनेक्शन जो है वो बनाए रखें। क्या कुछ हालात हैं इस पर भी आप नज़र बनाए रखें। बहरहाल देश दुनिया की सभी खबरों के लिए बने रहे आप LiveCities के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।